नमस्कार स्पागत है आपका जी बिस्नेस में मैं हूदी पक्डोभाल और आप देख रहे हैं आपकी ख़बर आपका फाइदा क्या हम तरक्की कैसे पड़ाओ पर खड़े हैं जहां प्रोडक्टिविटी बढ़ाना प्राथ मिक्ता होनी चाहिए दरसल इंफुसिस का सरस्थापक नारायन मूर्ती ने प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए युवाओं को हफते में 70 घंटे काम करने का सुझाव दिया है उनके इस बयान ने देश भर में संग्राम छेड़ दिया है इसे लेकर कॉर्परिट जगत दो हिस्सों में मढ़ गया है कुछ उनके बयान का समर्थन कर रहे हैं तो कुछ लोग असहमत हैं ऐसे में आज हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे नारायन मूर्ती के 70 घंटे के मंत्र के माइने क्या हैं क्या ये सुझाव भारतिय परिप्रेक्ष में प्राक्टिकल धरातल पर क्या ये सही है सुझाव क्या ये प्राक्टिकली पॉसिबल है और इसके पीछे कहने का मतल या मकसद क्या हो सकता है अगर ऐसा हो तो फिर सेहत जिससे जुड़ी भी बहुत सारे रिपोर्ट्स आ चुकी है कि जादा काम से प्रोड़क्टिवीटी तो छोड़ी है सेहत पर भी उसके विपरीत असर पड़ते हैं फिर उनका क्या होगा उन चिंताओं का करेंगे विस्तार से बात खास मैमानों के साथ लेकिन पहले रिपोर्ट देख लीजिए इंजिनेरिंग हो या मेडिकल या फिस्सीय या सिविल सर्विस जैसी प्रतिसपर्धी परिक्षा है सफलता पानली के लिए यूवाओ को रोजाना 12 से 14 घंटे तक पढ़ाई करनी पड़ती है ये मेहनत तरंग भी लाती है ये कोई नई बात नहीं है लेकिन जैसे ही इनफोसेस के संस्थापक नारायन मूर्ती ने युवाओ को हफते में 70 घंटे काम करने की बात कही देश में इसके सकारात्मक और नकारात्मक पक्ष को लेकर बहस छिड़ गई लेकिन पहले समझना हुगा कि आखिर नारायन मूर्ती ने ऐसी बाते की संधर्व में कही और क्यू कही दरसल उन्होंने कहा कि ग्लोबल एकनॉमी में प्रतिस परधा करने के लिए यूद को तै समय से अधिक काम करने की जरूरत है उन्होंने भारत की तुनना चीन, जापान और जर्मनी से करते हुए कहा कि भारत की वर्क परड़क्टिविटी यनी कारे उत्पादक्ता इन देशों के मुकाबले कम है ऐसे में उन्होंने विकसित देशों से टकर देनी के लिए इंडियन यूद को हफ़ते में 70 घंटे काम करने की सलहा दी JSW Group के चेरिमेन सज्जन जंदल ने नाराइन मूर्ति की बातों का खुल कर सपोर्ट किया है उन्होंने कहा कि भारत को सूपर पावर बनने के लिए जादा काम पर जोर देना होगा इसका असर हमें 2047 में दिखने लगेगा कैब एग्रिगेटर ओला के CEO भाविश अगरवाल भी चाहते हैं कि यूद रोजाना 12 घंटे काम करें अगर इस पर अमल हुआ तो बहुत कम समय में देश तरक्की के उस पायदान पर होगा जहां दूसरे देशों को पहुचने में कई साल लग गए हाला कि कुछ लोग नाराइन मूर्ती की बातों से असहमद भी दिखें बिजनस ट्रांस्फोरमेशन लैब तलावी की CEO राजिश पदमनाबन यूद को घंटों में बांदने के खिलाब दिखें वही प्रॉप्टे यूनिकॉन नो ब्रोकर के CEO अमित अगरवाल के मुताबिक अधिक घंटे काम करने से आउटपुट पर असर पड़ सकता है एडलवाइस मूचिल फंड की CEO और MD राधी का गुपता ने इस बहस को नई दिशा दे दी है उन्होंने कहा कि कई भारतिय महिलाएं घर और ओफिस के बीच तालमेल बिठाते हुए दशकों से हफते में 70 करने के लिए यूद को अपनी दिन चरिया में नूट्रिशनल और हेल्दी डायट लेनी होगी साथ ही भरपूर नींद के साथ नियमित एक्सराइज को भी दिन चरिया में शुमार करना होगा वही डॉक्टर्स ने ये भी चिंता जताई है कि ज्यादा काम करने से कर्मचारी डायबिटीज सवाइकर ये स्पॉंडिलाइटीज जैसी लाइस्टाइल डिजीज के शिकार हो सकते हैं क्योंकि दिन चरिया बदलेगी तो लाइस्टाइल में बदलाव आएगा खान बान के आदते बदलेंगी ये सेहत पर भारी बढ़ सकती है फिलाल तो देश को आगे ब जुड़ रहा है सबसे पहले चर्चा की शुरुआत करने से पहले परिचय मेहमानों के साथ करा दें आपका हमारे साथ जुड़ रहे हैं सतीश सती जी जो की जाने माने मार्क्टिंग ब्रैंड और कॉपरिट एक्सपर्ट हैं बहुत-बहुत सफागत हैं सतीज साब आपका भी सोनी का हमारे शोपर मैं सबसे पहले चरशा की शुरुबात सद्धी साहब आप से करना चाह रहा हूँ हम अक्सर इस बारे में बात करते हैं कि काम करते वक्त एक वर्क लाइफ बैलेंस होना बड़ा जरूरी है उसके एड़गेट प्रोड़क्टिविटी आउटपूट डेडलाइन स्किल डेवलेप्मेंट बर्न आउट इस तरह के बहुत सारे इश्यूस तेहरते हैं लेकिन नारायन मूर्ती साहब कह रहे हैं कि ये वर्क स्मार्टर का जो कांसेप्ट है वो भूल जाओ कह रहे हैं कि आप सत्तर घंटे काम कीजिए पॉसिबल है सर और आपकी राइस पक्याएं दीपक जी सबसे पहले आपको और आपके सभी दर्सकों को मेरा तहे दिल से बहुत-बहुत नमशकार ये एक बहुत जोलन्त विशय है और मैं आज की इस चर्चा को एक अपने हिंदू सास्र के नीती स्लोक से आरम करना चाहूंगा यह बहुत से आपके दर्शकों ने आपने सभी सुना होगा कहते हैं कि उद्दमेन ही सिद्धन ती कार्यानी न मनो रथे नहीं सुक्तष्य सिंगष्य प्रविशंती मुखे म्रगा यह नीती का स्लोक आज की चर्चा और आने वाले युवाओं की कारिशेली उनकी क्षमता उनकी मेहनत को एक दिशा जरूर देगा उद्द्यम की परिभाशा बहुत सालों पहले कही गई है कि बिना उद्द्यम के एक बैठे वे शेर, सोते वे शेर के मुख में भी मिर्ग परवेश नहीं कर सकते अगर हम इस बात को एक बड़े व्यापक दाइरे में देखा जाए तो यह 16 आने सत्य है कि उद्द्यम का hard work का productivity enhancement का कोई दूसरा और उपाए नहीं है उद्द्यम hard work productivity enhancement के साथ सभी बाते आती है जो आपकी अबी report में देखाई गई कि how do we manage हम अपनी wellness को कैसे manage करें health को कैसे manage करें emotional, mental physical health उस सभी के साथ आती है लेकिन यह सब एक sub-set है overall hard work के हाड़ वर्क के साथ जुड़ी हुई बाते हैं productivity enhancement की जब हम अपनी तुलना विश्व के प्रतिष्टित देशों से करते हैं जैसे की चाइना, कोरिया, साउथ कोरिया, अमेरिका, योरोप के कई देश उन सभी देशों के पुरानी पीडी ने जरूर किसी न किसी एरिया में और यह कहा जाए कि सभी छेत्रों में जबरदस्त मेहनत की होगी जिसका नतीजा आज है कि आज हम हर चीज के लिए पाश्चत जगत की तरफ देखते हैं हिंदुस्तान ने भी भारत ने भी कई छेत्रों में बखूप मेहनत की है और उसका नतीजा आज हम स्पेस रिशर्च में देखते हैं जहां कि स्पेस रिशर्च में इंडिया की सैटलाइट कंदे से कंदा मिला करके साइन्स और टेकनलोजी और इनोवेशन में विश्वा के दूसरे देशों से या तो बराबर है या उनसे कई माईनों में आगे भी हैं बट सती सर यहां पर एक बहस यह हो रही है कि लॉंग आर्स ओव वर्किंग आखिर कैसे हाड वर्किंग है और कम समय में अगर कोई व्यक्ति उस काम को कर ले रहा है उतने ही शिद्दत के साथ कर रहा है उतने ही समर्पन के साथ कर रहा है तो फिर वो हाड वर्क की श्रीणी में क्यों नहीं आ रहा है ये क्यों कहा जा रहा है कि जब तक आप 70 घंटे काम नहीं करेंगे तब तक वो hard work नहीं है, आप hard working नहीं है देखो मेरे ख्याल से दीपक जी इस चीज़ को हमें शब्दों के माध्यम से परेहट करके एक बड़े broad spectrum पर देखना होगा अगर कोई intellectual कार कम समय में किया जाता है effectively तो आप उसको घंटों के माइने में नहीं तोल सकते लेकिन अगर आप इसी चीज़ को दूसरे पठल पर देखेंगे जिस प्रकार आप चाइना की productivity per employee और per human productivity range को आप देखेंगे तो हिंदुस्तान से कई आगे है तो आपको ये एक ही तराजू के पलड़े पर सभी चीज़ों को नहीं तोल सकते हर छेत्र में तकनीकी, labor industry, intellectual industry, science and technology में आपको इसको अलग-अलग नजरिये से देखना होगा मैं आगे बढ़ता हूँ, अमित कुमार अगरवाल भी हमारे साथ जूचुके हैं, CEO है, no broker के, बहुत-बहुत सपागत है अमित आपका भी पहले मैं फड़ाफिट से मुनीरा के पास आना चाहूँगा, मुनीरा आपका इस पर टेक क्या है, working for an extended period, ये dedication दिखाता है, ये effectiveness दिखाता है, ये quality of time matter करता है या अगर हमको दिया गया task है, वो हमने effectively अगर पूरा कर लिया, उसको हम कहेंगे focused, hard work, किस तरह से श्रेणी को लिया जाए है, 70 गंटे की पूरी परिकल्पना आपको क्या नजर आ रही है? मेरे हिसाब से, चाहे Mr. Murti हो या कोई भी उनके अनुसार जो सक्षम leaders हैं हमारे देश के, वो मेरे ख्याल से ये कहना चाहा रहे हैं कि इसको तीन हिसों में समझा जाए इनकी बात को या किसी भी इस परकार के लिए रहे को, एक जो हम समय देते हैं work day में, क्या उस समय का हम उत्पा तक जाच रहे हैं, एक तो ये हुआ, दूसरा, मनुश्य या जो employee है, वो अपनी योग्यता और अपनी सक्षम के अनुसार, उस काम को क्या उद्देश बून कर खतम कर पा रहा हैं, और तीसरा, कारियं को जो पूर्ण करने का प्रभाव है, वो क्या company के goals और organization के expectation के हिसाब से, मेरे कहाँ से ये तीन चीज़ों पर ज्यादा ध्यान देना चाहिए, दूसरी एक important चीज़ जो मेरे अभी सयोगी मित्र ने कही, भारत 2005 या 2006 में तकरीबन, जन संख्या जो लाभांच होता है, demographic dividend जिसे हम केते हैं, उसमें भारत की प्राक्ति हुई है, यह स्थित शीष स्तर पर होगा, which is 69%, मेरे हिसाब से बुलावा ये है कि जो यंग employee workforce है, वो आगे आकर किसी भी देश की प्रगती के प्रमान में अपने कार्यों को पुरा करें और अपनी जो क्रिया या काम करने की जो क्रिया है, उसको बदले, मेरे ख्याल से दिशा इस तरफ है, अब उसमें चाहें आप सतर घंटे काम करें, या आप अपने productivity के हिसाब से काम करें, ये हर एक organization, अगर एक employee को मिलके इसको strategies करना है, मैं absolutely, मैं इससे पहले Sonika के पास जाओ, मैं quickly जड़ा Amit के पास आना चाहूँगा, Amit एक बहुत दिल्चस्प reaction, अशनी ग्रोवर का मैंने देखा, उनका एक line जो लिखा था, वो कह रहे हैं कि, सारे लोग ये क्यों सोचते हैं कि, यंग्स्टर्स की laziness की वजए से ही, भारत जो है वो developed नहीं हो पाया, और हर कोई आता है कि, साब हमारे यंग्स्टर्स जो हैं, वो काम नहीं कर रहे हैं, जितने घंटे उनको करना चाहिए, वो attitude नहीं है, इस observation से आप सहमत हैं, और आपका अपना take भी ज़रूर बताएंगे तो देखें जी, मैं तो मिश्टर मूर्ती से completely disagree करता हूँ, और यह बहुती sweatshop type का comment है, मेरा तो कहना यह है कि, खासका service economies में, जो कि हमारी Indian economy है, और मैं हम लोग तो खुदी, मैं no broker चलाता हूँ, which is a service based startup, real estate based startup, output matters much much more, तो आप, हाँ, जित जो आप काम कर रहे हैं, उससे finally output कितना हो रहा है, हर किसी मनुष की एक ability यह दिन भर में काम करनी कि, अगर आप, अगर आप दिन में 10, 12, 14 घंटे काम करेंगे, तो आप intellectually alert कितने घंटे हैं, और उसके बाद बचेवे time में आप, बस बॉस को दिखाने के बैठे हुए हैं, यह 70 घंटे पूरा घंगल बैठे हुए हैं, कि आप सच में contribute भी कर रहे हैं, हाँ, मैं यह जरूर डिस्क्लेमर डालूंगा, कि हमेशा हर किसी के लाइफ में ऐसा टाइम आता है, जब उसको सब कुछ balance छोड़ना पड़ता है, और किसी एक चीज के पीछे बुरी तरह से passion होके पढ़ना पड़ता है, और तब 70 hours a week बनता है, for example, हमने जब 9 broker company start करी, तो जुलकुल 70 hours a week काम किया, और हमेशा career में आपके कोई board exam आपका आ रहा है, कोई important event है, तब तो आप करोगे 70 hours, लेकिन उसको अगर छोड़ दें, तो life is about balance, and work is about output, तो output आपने कि ना दिया, वो ज़्यादा जिरूरी है, तो यह कहना है, कि आप 70 घंटे काम कर लो, सोनिका, मैं फटा-फटा से आपके पास आना चाहूंगा, एक तो आपका इस पर टेक क्या, और आप किस तरह के reactions देख रही हैं, इंडस्ट्रीव हैं? So, मैं यह बोलूँगी कि हम अगर words पे ना जाएं, exact words पे 70 hours, मैं तो यह बोलूँगी कि किसी भी type का extreme ठीक नहीं है, चाहे आप 70 hours a week की बात करें, या आप 4 days a week की बात करें, I think यह एक output driven decision होना चाहिए है और यह हर company to company, industry to industry and person to person depend करेगा कि जो expectation है company की मैं कितना काम कर सकती हूँ या कर सकता हूँ और मुझे क्या output देना है, I think इन सब चीजों को balance करके यह decision लेना चाहिए है, number one. Number two, जो मैं industry का reaction देख रहे हूँ, I think वो बहुत semantics के साथ खेल रहे है, के 70 hours a week हो सकता है, नहीं हो सकता है, they are taking it to mental health, burnout, I think we should look at what is being said, what is the purpose of the statement being made by somebody who has created something very great and not get into semantics and rhetoric. On one side, you know, it is all about taking our country to a level of greatness and what should be the approach towards it. And I agree that, you know, like Amit said that if somebody has to really achieve something in short bursts of time, everybody has to put in that hard work and in short bursts of time, all of us have worked for 70-80 hours a week. लेकिन, for a sustained period of time, उसको रखना पॉसिबल नहीं है, it's all about balance. ग्हंटे काम का जो intention है, वो बुरा नहीं है, लेकिन उसको practical grounds में भी देखना होगा, कि वो जादा लंबे समय तक possible रहेगा, नहीं रहेगा. सत्तर घंटे काम, इस पर आज हम कर रहे हैं चर्चा, और सत्तर घंटे काम या 70 hours of work in a week, अब ये किसी परिचे का महताज नहीं है, ये term, क्योंकि सब जगा इस पर बातचीत हो रही है, और हर तरह से हो रही है. साधी साथ, आपके पास ये आना चाहेंगे, अब सवाल वही है, कि एक, कहा ये जा रहा है कि जब एक start-up करने वाला, जब कोई promoter हो या owner हो, उसके संदर में तो ये fit बैठता है कि उस 70 घंटे काम करें, जैसे Elon Musk तो 70 क्या हो, तो 100 घंटे काम करने की बात कहते हैं, तो उनके संदर में समझ में आता है, कि जो लोग owners हैं, जो लोग अपना start-up कर रहे हैं, बट एक employee के संदर में, ये बात जादा लोगों के गले नहीं उतर रही, ये देखिए आप, जैसा मैंने इस चर्चा के सुरुआत में कहा, कि आप इस विशय को किस नजरिये से देखते हैं, लेकिन अगर आप इसको एक larger perspective, एक बड़े परदे पर आप देखते हैं, जहां कि हिंदुस्तान, भारत की एक goal है कि by 2047 हमें एक विश्वगुरू और एक global economy बनना है, तो हमें global economy में already established countries के साथ बहुत जबरदस टकर के साथ काम करना पड़ेगा, तर रहा हूँ, नारैन मू जो उनकी company है, उनी में अगर आप एक entry level employee की salary देखेंगे तो साड़े तीन लाख रुपे सालाना है, अब आप साड़े तीन लाख रुपे सालाना पर 70 गंटे काम करने की हिदायत दे रहे हैं, तो एक स्वाभाविक रूप से एक आक्रोश तो दिखेगा सर, तो क्या हम 70 गं अपने शब्द यूज किया कि हमें माहौल एक infrastructure, overall infrastructure के अंदर सभी चीजें, सभी parameters involved हैं, और जब आप इंडिया के talent को यहां हिंदुस्तान, भारत से जाकर के पास्चात, अमेरिका और यूरोप में जाकर के देखते हैं, तो वही काम हम एक different mindset के साथ करते हैं, तो हमें वो mindset क साथ output productivity enhance करने के लिए overall infrastructure पर भी बहुर करना पड़ेगा, और I'm sure मुझे बहुत, मैं बहुत positive हूँ, कि जब ये चर्चा आज हुई है, तो आने वाले समय में सभी चीजें अपनी रूप रेखा लेंगी, याने कि आप कहरें कि जो हमारा larger goal है, उसके लिए हमें कहीं न कहीं अपनी capabilities को और explore करना पड़ेगा, बार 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 बात की जाती है, मुनीरा मैं फड़ाफट सहारा आपके बास, बार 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 बात की जाती है कि साथ, अमेरिका में तो ऐसा होता है, ये वही अमेरिका है, जहां पर 1886 का श्रमिक आंदोलन हुआ था मैं, जहां पर हम 15-15-16-16 गंटे जो मजदूर काम करते थे, उन मजदूरों को 8 गंटे पूरी दुनिया में काम के अधिकार मिले, इसी अमेरिका से मिले, इसी पश्चिम से मिले, ये मजदूर दिवस पश्चिम का दिया हुआ है, स्वाभाविक रूप से मजदूरों के खून पसीने का अंदोलन वो था, लेकिन समझने पर बाध्य तो हुए, आप उसी पश्चिम का हवाला हम देते हुए कह रहे हैं, किसा आप भारती तो कुछ कामी नहीं कर रहे हैं, तो ये कहां का सोच है? जब कितने ऐसे स्टार्टप से जिन्होंने सतर गंटे काम नहीं भी किया है, ये मैटर करता है कि आप अपने स्ट्रॉक्चर और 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 अर्गनाईजेशन की गोल्स को किस तरह अलाइन करते हैं, देखे, आज अन एंप्लोई हमें ये जानना है कि क्या हम अपने काम को मॉन बहतर होगा, आप उसको बहतर मैनेज कर सकेंगे और मॉनिटर कर सकेंगे, तो सवाल ये है कि जो हम डाल रहे हैं, जो हमारा हमारी योग्यता के हिसाब से, जो हमारा हमारी जो संक्षा है, उसके हिसाब से हम डाल रहे हैं, उसका आउटपुट किसको बेनिफिट कर रहा है, आपने कुधारन दिया कि Infosys के जो Employees है, उनकी सालरी इस तरह की है, क्या आप इस सालरी के लेवल के लोगों को expect करेंगे कि वो दिन के 12-14 गंटे काम करें, सवाल उस चीज़ का नहीं है, सवाल ऐसे देखे कि क्या आप उस Unit को, सतर घंटे किस तरह से rotation में चला सकते हैं, ये भी एक option है, और काफी सारी IT companies ने इसी options में 3 shifts के काम लिये हुए है, जहां पर आपका rotation सतर घंटे से भी ज्यादा है, तो जो काम है, वो सिरफ एक employee के लिए सतर घंटे नहीं है, ये एक call-out है, organizations के लिए, HRS के लिए, और जो leaders हैं के लिए, कि आप अपने culture, work profession और अपने employee की work-life balance को किस तरह से realign करेंगे, तो ये एक important जीज़ में लिए अमित, एक counter argument इसमें ये आता है हमेशा से, जैसा कि सती साब ने भी कहा, कि हमारे goal है 2047 तक developed country का तमगा हासिल करना, अब उसके साथ तो जो हमारा मौजूदा productivity है, जो हमारा mindset है काम करने का, उससे काम तो नहीं चलेगा, तो आप 70 न सही, लेकिन कुछ न कुछ तो आपको ऐसा करना पड़ेगा, कि level up हों आप दिखें, क्योंकि वो अभी spark नजर नहीं आता, ये counter argument आता, इस पर आपका take sir. तो देखे, ये बात तो ठीक है, ये तो काफी mathematical बात हो गई, कि अगर कोई देश 70 घंटे काम करेगा, तो देश आगे जाएगा, compare to वो देश जो की, ये यॉरॉप जो की परहपस चार दिन काम कर रहा है, तो बात केवल वहीं की नहीं है, अब इसमें तो और कोई, कोई इसमें counter argument कर सकता है कि, jobs कितनी हैं, इंडिया में क्या main problem केवल output की है, कि इंडिया में main problem बेरुजगारी की भी है, तो वो भी अपने एक discussion है, मैं बस ये कहना चाहूंगा कि, इसमें तो कोई शकी नहीं है कि जितने बड़े नायंड मुर्ती हैं, उतनों शाम में से कोई भी नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कि किसी बड़े आदमी ने कोई बात बोल दिये है, तो उसको वैसा वैसा माना जाए, और ना हम ये बोल सकते हैं कि उन्होंने अगर 70 गंटे बोला है, तो 70 गंटे को छोड़ दो, उस concept पर discuss करें, भी 70 गंटे उन्होंने कहा है, तो उसी पर discuss किया जाएगा ना, जो उन्होंने कहा है, और दूसरी बात ये भी है कि, देखिए, जैसे हमने बोला, कि स्टार्ट अप अपने फाउन करी, कोई important काम किया, तो लोग करते हैं काम, आप McKenzie, Goldman Sachs, ऐसी कंपनी में देखिए, तो लोग करते हैं 70 गंटे काम, लेकिन फिर उनको उसके बदले में, में वो महनताना भी मिलता है, उनका वो ROI भी है, अब अगर हम और आप लोग अपने टीम मेट्स को, जिनकी एक नर्मल सेलरी है, उनसे एकरम 70 गंटे के एक्सपेटेशन करें, और उसके बदले में, सेडेंटरी लाइफस्टाइल से उनकी हेल्थ खराब हो जाए, तो देश को आगे बढ़ाने में, और लोगों का शोशन करने में, क्या फरक रहेगा, मतलब डिवरेंटिये कैसे होगा, बिताइए, मेरा ख्याल है, लॉकडाउन के तुरंद बाद, मेरे ख्याल से 20 से जादा ऐसे देश थे, जहां पर बर्न आउट की प्रॉब्लम्स पर डिसकेशन हो रहा था, जहां पर एक्स्ट्रा लॉंग आस के बारे में डिसकेशन हो रहा था, और 4 डेज वीक के बारे में डिसकेशन हो रहा था, including India और four days work culture पर तो भारत सरकार की labor ministry काम कर रही है अब एक तरफ हमारे सामने ये है और दूसरी तरफ सोनी का आपका take अब एक balance अगर हमको strike करना हुआ तो फिर वो क्या हुआ balance देखे जैसे मैंने पहले भी कहा कि कोई भी extreme ठीक नहीं है और हम किसी भी extreme को mandate नहीं कर सकते चाहे आप four day week की बात कीजे चाहे आप 70 hours की बात कीजे अभी जब covid हुआ था तो बहुत सारी companies ने remote work में काम किया और जैसे ही covid खतम किया बहुत सारी companies ने mandate कर दिया कि आप वापस आई ओफिस और उसमें भी employees ने जब उनको वापस आने के लिए mandate किया और काफी companies ने तो lay off भी किया उन लोगों को जिन्होंने आने से मना किया या फिर उनकी incentives काते या उनकी salaries काते तो ये जो mandate हो रहा है किसी भी तरह का mandate करना I don't think कि वो appropriate है हमको ये देखना पड़ेगा फिर से balance लेके चलना पड़ेगा कि कौनसी jobs कौनसे roles किस तरह से जैसे हमने अभी environment की बात करी enable करने की बात करी एक culture बनाने की बात करी कि किस environment और culture में productive हो सकते हैं so that we can get the most out of the employee absolutely और उसके लिए सबको काम करना पड़ेगा in fact इस podcast को आप पूरा सुनेंगे तो नारायन मूर्ती साब ने एक तो productivity के साथ साथ दो और बात कई मेरा ख्याल है उस पे भी हम सब को ध्यान देना चाहिए पहला ब्रष्टा चार पर उन्होंने बात करी वो भी खतम होना चाहिए और दूसरा उन्होंने जो bureaucracy का जो decision नहीं लेने की जो उनकी स्थिती है non-decisiveness ये इस पर भी ध्यान देना होगा तो मेरे ख्याल एक बड़े फलक पर देखने के हमें आवश्रकता है जो सती साब कह रहे थे उद्यम तो बहुत जरूरी होगा ही लेकिन एक broader perspective पर रायबनानी बड़ी जरूरी होगी बहराल बहुत बहुत शुक्रिया आप सुभी का वक्त निकाला आपने सती सेर तैंक यू सो मच आपका मुनीरा तैंक यू सो मच सोनीका जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका अमिज जी आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद आपकी खबर आपका फाइदा में इतना ही अजाज़त दीजिए